लफ्स की इस तड़ी में आप सभी का स्वागत हैं, अबिनन्दम हैं लफ्स प्रमाख्यपान फांडेशन का एक प्रयाथ है रेक्टा फांडेशन के साथ मिलकर एहसास विमन और जेपुर इसके सहभागी है और सुधी माथुर संस्थान इस रंक्रा के सहयोगी है होटल हिल्टन जेपुर लफ्स के होस्पिटालिटी पार्टनर है प्रवाथितान फांडेशन संस्कृती के प्रचार प्रसार एवं सामाजिक कल्यान के कारियों के माध्यम से हम सभी के दिलों से जुड़ा हुआ है रेप्ता फांडेशन का उत्देश्य, भाषा, साहित्य और संस्कृती को विभिन प्लाटफॉर्म्स प्रदान करना है एसास विभिन सशक महिलाओं का एक ऐसा संगतन है जोकि कला और संस्कृती से जुड़ी है और उसके प्रती एक खास दिल्चस्पी रखती है सुदीर माथूर संस्थान, सांस्कृतिक एवं सामाजिक कारियों से जुड़ी जैपुर की एक संस्थान है अब मैं ओपनिंग रिमार्क्स के लिए आमंत्रे करना चाहूँगी होटेल हिल्टिन से गौरब जी को इवनिंग, नमस्ते आदाव, सबसे पहले शुपरी आदा करना चाहूँगा मैं नुमान शेख साहब का जो हिल्टन होटल में आएं और यहां पे होटल की रौनक बढ़ा दीजा एक बार फिर मैं शुपरी आदा करना चाहूँगा एसास, रेक्ता, सुधी, माथुर, संस्था और खैतान पाउंडेशन जनोंने उर्दू, फार्सी और अरभी को एक नया मंच दिया और हिल्टन होटल को जुड़ने का मौका दिया अब आपरा, थैंक्यू बेरी माच हमें फक्र है कि हम इस पहल का एक खिस्सा है और हम इस हर नए अफसर के साथ होंगे जिसमें इस गुलाभी शहर को एक नहीं दिशा मिलेगी आज सब ठेटर, फैशन और समाज के कहीं हायोजनों के साथ हम जुड़ते आए हैं और इस साथ्यमच के चौते पड़ा पे हम एक कदम आगे पर गया आप सभी का धन्यवाद की आप इहां आए और हमारे साथ चुड़ें थैक्यू धन्यवाद कॉलप आज की हमारे ओधर, पोईट है श्री नौमान शौकची आपके बारे में जितना भी बोलू उतना कम है और अगर मैं बोलना शुरू करूँगी तो मुझे ऐसा लगता है कि 40 मिनट तो मैं इनका बायो डेटा ही पढ़ने में दगा दूँगी आपकी गजले, कविताय, समिक्षाय, लेग, अनुवाद, आदी, विविन, उर्दो, हिंदी, पत्र, पत्र, काउं में न सिर्फ प्रमुकता से प्रकाशित होती है बलकि उनका देशी, विदेशी भाशाओं में अनुवाद भी होता है अब तक आपकी चार किताबे उर्दो में प्रकाशत हो चुकी है फिदाल आप आकाशवानी की विदेश प्रसारन सेवा में कारेरत है आपसे बात्चीत करेंगे जैपुर के एक बहुत ही जाने माने कॉर्बिलेटर प्रिंस रूबी जी प्रिंस रूबी जी कई सेमिनार मुशायरों का हिस्सा बन चुके है स्वागत है आप दौनों का आज की महिफिल आज के इस बहुत प्रोग्राम में हमारी साथ एक ऐसी शक्सित यहां पर मौझू है नौमान शौक साहब अपनी बाग को मैं शुरू करूँ हम तमाम लूगों ने कभी न कभी शाहिव्य से जुरूने का एक एसास महसूस किया जैसे मैंने किया मैंने पहला मुशायरा मेरे महबूट पिनम में देखा और आखल कभी कभी नहीं वहां से मुशायरे के सिलसले में मेरा जुड़ाओ पैदा हुआ उसके बाद इस बात का एसास हुआ कि मशायर अधर्णी शिपाल यादव के सम्मान में भी आईजित किया जाते हैं और हिंदुस्तान पाकिस्तान की सरदों पर महपते पैदा हों इसलिए भी आईजित किया जाते हैं लेकिन आज के इस दौर में जब हजारों शौरा हज़रात यहां पर अपनी अपनी कलम को लेकर मौजूद हैं और उनकी खुबसरत शायरीयां हम लोगों तक पहुँच रही हैं ऐसे दौर में जब एक ऐसी शच्छित हमारे साथ यहां मौजूद हूँ जिन्हों ने पूले हिंदुस्तान में अपने शायरी का लुहां मनवाय हुआ हूँ तो हमारे लिए यह बड़े गर्ड की बात है मैं अपनी बात अपना सवाल यहीं से शुरू करना चाता हूँ अबान सब एक लंबे दौर से मशायरों का सलसला चल रहा है क्या तब दिलिया महसूस करते हैं अब उस दौर से इस दौर के बीच के यह सवाल बहुत खतरनाग है खास तोर से उन लोगों के लिए जो मशायरों को सुनते हैं लेकिन मशायरों से दूर भागना चाहते हैं इस वक्तब में इस स्टेटमेंट में आपको एक तरह का इरोधावास लग सकता है लेकिन ये सचाई है कि मुशायरों में अब से कुछ दहाईयों पहले करें उर्दू के जितने नमाइंदा शौरा थे वो जाया करते थे दुमाइंदा से मेरी मुराद ये है कि वो लोग जो अवाम के दिलों पर भी हकूमत करते थे और खवास की नजरों में थी पहग बलंदी थे उनके हाँ शायरी थी इश्था रोमैंस था हालात हादरा अपने अंदर का खालीबन, दुख, खुशियां, सब कुछ हुआ करते थे लेकिन वो ऐसा नहीं लगता था कि आपका जजबाती इस्तेहसाल कर रहे है आपको एक बेमानी भावुक्ता में भरकर अपनी शायरी को काम्याब बनाने की कोशिश कर रहे हैं मालूम होता था आपको, क्योंकि ऐसा था नहीं, चंद एक शोहरा होते थे और हर जमाने में रहेंगे, लेकिन मसला अब यहां आन खड़ा हुआ है कि हर बो शक्स जिसे शायरी की बहुत बनियादी मालूमात भी नहों शायरी की समझ भी नहों, सिर्फ वो यह जानता है कि हमारे सामने बैठा हुआ शक्स क्या सुनना चाहता है और वो वही सुनाता है और चला जाता है कि माप कीजिए कभी कभी शायरी के दर्मियान भी इस तरह के कमेंट्स हो जाते हैं जज़िपमिन अपनी शायरी में भी और दूसरे अदरात भी ऐसा करते रहें एक शेर ता कि सारे जज़बों के दुकादारों की जेبें भर गई बिक production बाजार में जितना भी था सस्ता का तो यह जजबात को बेजने का फन है परफॉमेंस का फन है ये बहुत से लोगों के पास होता है ऐसी बात नहीं है मुझे मैंने देखा है कई बात मुशायरों में कि बादापता लोग ब्यूटी पालर्स में जाते हैं मैं शायर हज़रात की बात कर रहा हूँ माफ कीजिए वैं शायरात की नहीं वहाँ जाते हैं और फिर अपने जितने followers होते हैं उन्हें messages के जरीए बताते हैं कि आपको आना है यहाँ और आपके आने जाने का exam भी मैं कर दूँगा ऐसे लोग जब मुशायरों में होते हैं तो जाहिरे उनके सामने अच्छे शेर पढ़ने वाले भी जो होते हैं वो उन्हें लगता है कि यार हम किनी लोगों के बीच में फस गई यह तो ऐसे से शेरों पे लोग मजमा ऐसे खड़ा हो रहा है standing ovation जिसे आप कहते हैं वो होता है तो उससे जो लोग अच्छी और खालिश शायरी वाले हैं उन्हें जरा एक तरह की बेदिली और बेरद्बती पैदा होती जाती है हमारे बहुत अच्छे दोस्त में पैटे में पादू की इंजिनियर है आप यह तरह मनसूरी है यह इस सुरत हाल से बहुत अच्छी तरह वाकित है और हम तमाम लोग इससे वाकित हैं इससे एक ज़रा तव्यक को नागवार गुदरता है कि एक इतना मुकदस परिजह होता है शायरी करना अपने आप में अपनी रूह को दूसरों की रौषणी से भड़ना होता है जैसल शायरी यह है अगर हम अपनी कदूरत, अपनी गंदगी को दूसरों के अंदर इंजिक्ट करने के लिए शायरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये शायरी पर बहुत प्राज़री है और आज ये ही हो रहा है लोग देखते हैं कि कहां दाढ़ी टोपी वाले लोग पैठे हुने हैं वहां उनके हिसाब से अशार सुनाए जाते हैं कहां प्रो-इस्टैबलिश्मेंट लोग हैं वहां उनके लिए अशार सुनाए जाते हैं कहां एंटी-इस्टैबलिश्मेंट हैं वहां उनके साथ अगर शायर इस तरह मैनिकुलेशन्स करने लगे इतना सोचने समझे ले तो वो शायर क्यों हुआ फिर वो सियासता क्यों नहीं हो तुम आप कीजिएगा मेरा गिला आज के मशायरों से और आज के शायरों से लेए है जो स्टेज़ पर गड़ा है नमद सब मैं एक बहुत एहन चीज़ जानना चाहता था आप से और वो यह है कि हर शायर जब पलम पकड़ता है लिकना शुरू करता है वो किसीने किसी से मतास्र होता है आप एक दोर के बड़े मशूर शायर हैं आप पर किसी असरात रहें जनाब ये असरात का मौमला बड़ा खतरनात होता है जब मैं कालेज में था तो जाहिदे मुझे भी जैसे सब को बशिक बदर अच्छे लगते हैं मुझे भी लगते थे लेकिन उससे पहले मैंने मीर को और गालिक को भी पढ़ रखा था इतिपाग से जो चीजें आपके लाशूर में बस जाती हैं जिने आप पहले से पढ़ते सुनते रहें वो आपके हाफ़े पर आपके जहन पर तबजा कर लेती हैं तो मीर और गालिक पहले तो इतना स्पेसी नहीं पैदा होने देते कि आप किसी और शायर को पसंद करें और अगर आप बिलफर्जम हाल अगर किसी हमसर शायर को किसी सीनियर किसी अच्छे शायर को आप पढ़ भी रहने तो खासतोर से नौजवानों के साथ या नए लिखन वालों के साथ खत्रह ये होता है कि वो अंजाने में उससे मरूब होते रहते हैं जो बात जो सवाल अदिया आपने किया आप इससे मतासिर है तो मुझे हर अच्छा शेर मतासिर करता है चाहे वो किसी ऐसे शायर का भी क्यों ना हो जिसका नाम तक मैं नहीं जानते है शेर अ वो शेर ऐसे जंगल की आग की तरह फैला हुआ है कि आप उससे बची नहीं सकते अगर आपको 10-20 अशार भी ऐसे सुनाने को कहे जाएं जो आपको याद हूँ तो यकीनां उन 20 में से 10 अशार तो ऐसे होंगे जितके शायरों के नाम किसी को नहीं बता हूँ तो मतासिर होने का सवाल यह है कि मीर और गालिब से यह सिलसला अब तक चल दा है मैं अपने जूनियस से भी मतासिर होता हूँ जब वो अच्छे शेर कहते हैं बहुत अच्छा लगता है और अभी हाल में जो दो लोग एक हिंदुस्तान से एक पाकिस्तान से जो बहुत मशूर हैं वालगे अब वो बकाईदे है आपनी जैसे पाकिस्तान से जॉन एरिया के चाहने वाले बहुत हैं हिंदुस्तान में इर्भान सिद्धिय के चाहने वाले बहुत हैं ये दोनों ऐसे अनोखे और ऐसे नाबगा शायर हैं कि मैं अगर पिछले पचास साल की शायरी की बात करूँ तो मैं इर्भान सिद्धी की को सबसे ज़्यादा पसंद देता हूँ और उनके शेव की जो बात है मुझे लगता है कि हर शायर का अपना एक धंग होता है उस शायर में इस तरह कलासे की लहजे के साथ एक नई बात को कहने की हर बार कोशिश थी वो उनकी वजलों में लाजवाब है और इस तरह हमारे हमसरों में भी बहुत सारे लोग है लेकिन ये टेरिस्ट इतनी तवीर है कि अगर मैं नाम लेना शुरू करूं तो मेरे बहुत सारे दोस्तों के नाम चूट सकते हैं और मैं नहीं चाहता कि ये बेंसाफी उनके साथ हूँ तो सारे अच्छे शेर मुझे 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 अधासिर है हिंदी शायरी को आप किस मकाम पर देखते हैं जनाब हिंदी शायरी की अगर बात करें तो हिंदी शायरी उस मकाम पर है कि जहां उर्दू शायरी कुछ परसों पहले तक थी यहां मैं शायरी में गजल को नहीं ला रहा हूँ भी माप कीज़ेगा घजल की तरफ बाद में आऊंगे जहां तक हम नजमों की बात करें तो मुझे लगता है कि नजमों के मौमले में हिंदी में बहुत उंदा शायरी हो रही है बहुत अच्छी शायरी की जा रही है अगर हम घजलों की तरफ देखें तो वजलों का मसाला ये है कि दुशिंत कुमार ने वजले लिखी और वो इतने मकबूल हुए कि दुशिंत कुमार के बाद कोई दूसरा नाम बहुत जल्बी आपको याद नहीं आसकता वजलों का अलगे हिंदी में अब इतने घ्र सारे लोग वजलें लिख रहे हैं कि शायद गुर्दू में भी अब उतने लोग वजले ना लिख रहे हैं मुझे ऐसा लगता है लेकिन हिंदी में वजलों के साथ मसला ये हुआ कि ज्यादा तर लोगों ने दुष्यंत कुमार को पढ़के गदल लिखना शुरू किया और उन्हें ये नहीं समझ में आया कि दुष्यंत कुमार की काम्याबी का रास किया है उन्हें ये लगा कि पालिटिकल इशियूज को समाधी मसायल को शायरी में इस्तेमाल करना और नजम कर देना यही गदल की शायरी है उन्हें ये पता नहीं चला कि दुशंत कुमार ने इन मौजवात को बरतने से पहले उर्दू शायरी का, उर्दू गदल का कितनी अच्छी तरह मुदाला किया है और कितनी अच्छी तरह वो उन भारीकियों को समझ पाएं है जो आज के हमारे देशतर शोहरा उर्दू के भी नहीं समझते है तो मसला यहाँ है कि आज अगर हिंदी गदले हम पढ़ें तो उसमें नारे तो लगेंगे, रोटी की भी बात होगी, जिंदाबाद, मुर्दाबाद भी होगा लेकिं शायरी नहीं होगी, लेकिन वो गदल का शेर है, मसला यहाँ है तो हम इस तरह देखें, तो शायरी में नजमों की सुरतहाल हिंदी में अलग है और तजमों की सुरतहाल अलग है, तोनों को हम एक साथ मिला के नहीं अभी देखना चाहेंगे क्योंकि उससे बड़ी और पेचितियां पैदा होंगी, जिनके जितने सवालात पैदा होंगे, उसके जवाब देना मुश्किल हो जाएगा एक बहुत ही इंपॉर्टन सवाल है, एक शायर की शायरी के सिलसले में सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या है? लिए शायर की सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये हो, ये होती है, कि वो अपने तईंहिं इमानदार होता है वो जैसा है, जैसा सोचता है, जैसा महसूस करता है, उसमें वो मैनिबलेशन नहीं करता उसके अंदर एक इमानदारी का होना बहुत जोरी है हमने देखा है कि आम तोर से हमारे देशतर जोश्वारा द्रात वो शायरी में एक अलग शक्सियत को पेश करते हैं जिनसे उनका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होता सारे बड़े उसूल जितनी अच्छाईयां हो सकती हैं जितनी नेकियां हो सकती हैं जैसे दुनिया में कोई वली आता है बस उस तरह से उनकी शक्सियत हो जाती है और ये लगता नहीं कि उनकी शक्सियत में इनसानों जैसी भी कोई चीज़ है मसला ये है कि इंसान बनना पहले जोडावी है आपके अगर आप इंसान नहीं है तो यजी जो शायरी की नेमत है ये परिष्टों को बखशी नहीं जा सकती, इसके लिए इंसान होना जोडावी है दूसरे मौके पे आप उसी आलब को किसी दूसरी तरह से देखते हैं तो ये इमानदारी होनी चाहिए कि आप उसमें बहुत रदो बदल न करें ताकि ये लगे कि ये शेर अंदर से आपकी सचाई के साथ बाहर आ रहा है आपके किसी दिखावे, किसी तसम्नों, किसी मतकारी, किसी रियाकारी के साथ नहीं है मौमान शाहफ साथ अपने आप कोई दूसरे शायरों से कैसे मौकतलिफ मानने है साथ मौकतलिफ का मौमला ये है कि ये दूसरे बता सकते हैं मैं तो खुद को शायर मानने में भी बड़ा मुश्किल से मान बाता हूँ लेकिन बहराल बखतलिफ तो मैं नहीं कह सकता हाँ इतना जरूर है कि कहा जाता है कि अगर आपका खुदा वही खुदा है जो इपाकी दूसरे लोगों का खुदा है तो फिर आप शायर नहीं हो सकते अगर आपका महभूब वही महभूब है जो इनका भी है आपका भी है तो फिर नहीं हो सकते फिर तो वो सब जैसा हो जाएगा तो अगर हम अपने जाविये से चीजों को देखने हैं अपने लिए तो मेरा महभूब मेरा महभूब ही हो सकता है, किसी और का नहीं हो सकता है, मेरा खुदा मेरा खुदा ही हो सकता है तुकि उसे मैंने उसी तरह देखा है, जिस तरह से मैं देखना चाहता हूँ और जिस तरह से मैं देख सकता हूँ तो मेरे लिए अलग होना और दोसरों से कैसे मुखलिक हो AMY ये बताना मुख्किल है हाँ, इतना ज़रूर है कि मैं मकौटे शैरी में नहीं इस्तैमाल करता जो दिल में आता है जो तमाव में आता है जो में लिखना होता है वो एक शैर को लिखना चाहिए और मैं लिखता हूँ असी से मैं खुश हो जाता हूँ मुझे लगता है कि जो मैं लिख रहा हूँ शायद इसमें मेरी बात कुछ हद तक आपा रही अलागे कभी उस खुशी का सामने नहीं हुआ जो अपनी बात पूरी तरह कह लेने के बाद आती है इसलिए मैं खुश को अब तक के नामकमल शायर की हज़द से ही जानता हूँ मुझे तो खेर क्या हूँ आज के दौर को किस तरह की शायरी की ज़़ुरत है देखिए आज के दौर को शायरी की ज़़ुरत है जो इंसानों को इंसानों के खरीब ला सके कि यह इस वक्त की सबसे बड़ी सबसे एहम जल मुषर के इए क्योंकि हमें लगता है कि हम इस मशीनी जिन्दई के साथ हमेशा अपने आप पर जलू करते रहें इनसानों पर अपने जैसे लोगों पर जलू करते रहें जो हमारी वैल्यूस हैं मेरी मुराद उन वैल्यूस से नहीं है, जो हर जगे बदलते रहते हैं, हर मौाश्य में तब्दील होते हैं, जो बेसिक हुमन वैल्यूस हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, महबत, रवादारी, खुबत, भाईचारा, फिर हमारी अपनी जाती जिन्देई की जो दुख हैं, उस कर सकती, ये फैक्ट है, लेकिन हम शायरी में वो सब कुछ जो बहतर हो सकता है, कम से कम हम ख्याली दौर पर उसे एक नई दुनिया की तख्रीक तो कर ही सकते हैं, इतना हमारे अत्यार में होता है, तो उस से हमें उस कोशिश्च से पीछे लिए होता है, और से सवाल है, लेक साहब अगर शायरों की नसल की बात करें, तो जब से शायरी शुरू हुई है, तब से वो सब मेरे खांदान के ही लोग हैं, जो शायरी कर रहे हैं, दरसल शायरी का इन चीजों से बोई तालुक नहीं होता कि कितनी पुछतों से शायरी हो रही है, दरसल हमने शायरी को अपन तो मुझे लगता है कि जो थोड़ा बहुत इंसान दे सकता है उसमें कोटाही नहीं करता और मैंने भी जो थोड़ा बहुत कोशिश कीए उनमें से सौ फीस दीनसे ये दस पीस पीस दीनके कर कामयाब हो गई हूँ तो मुझे ये मेरी ही कामयाभी लगती है कि अगर कोई शेख कहीं आफज जाता है और लगता है कि ये शेख वार्तिये मेरे दिल की ترج्वानी के साथ-साथ किसी और की धर्षनों की भी आवाज है तो वोही मुझी कामयाभी है उससे ज्यादे दो और कहता मना की जा सकती है शायरी से तॉमन शौक सब एक बहुत छोटी सी जना से आपका तालोग है वहां से आपने सफर को शुरू किया और जितनी मैंने यूट्यूब पर आपकी मालूमात की उसमें आपकी शाद मास्टर्स भी इंग्लिश में किया था जी ये एक बलके पुद्रत का एक बड़ा हसीन तौपा था मेरे लिए कि मैं विल्कुल एक जो गाउन बहुत इंटीरियर अंडेवलप गाउन जो होता है वो मेरा आबाई बतन है मैं वहां के खेतों खलियानों में बड़ा हुआ हूँ एक कस्पे में अपनी तालीम हासिल की एक छोटा सा शहर है आरा जहां जैन स्कूल, जैन कालेज और जो माइनर्टी स्कूल हैं वहां के सबसे अच्छा स्कूल जैन स्कूल गुआ करता है मैंने वहां स्कूल की तालीम हासिल की उसके बाद मैंने जैन कालेज में दाफला लिया और हमारे हाँ जैन हजरात जो थे वो अदब को बहुत पैटनाईज करते थे उनके हाँ शायरी की मैधिले होती थी और वो हमसे कहा करते थे कि अगर आपको तहजीब सीखनी है तो आप पार्सी सीखिए तो मैंने वो जमाना देखा है और खुदा कर शुक्र है वो जमाना बिहार में शायद अब भी है जहां लोग उर्दू मादरी जबान की तरह पड़ते हैं और उस शहर में जहां मैं पैदा हुआ वहां की असल जबान भोजपुरी है मैं आरा में पैदा हुआ पलावड़ा तो मैंने अपने दोस्तों से भोजपुरी में बात की अपने शहर वालों से जब सुड़क पे निकलता था मैं सामान लेना होता था तो उनसे बोज़कुरी में बातें करता था जब मेरे कानों में पहली आवाज आई मेरी माकी तो वो उर्दू जबान की थी तो उर्दू से मेरा तालुक था और मैंने जिस जबान में तालीम हासिल की वो हिंदी थी तो कि official language हमारी हिंदी है उसके बाद जब मैंने इंटर पास किया तो मुझे लगा कि मुझे literature में ज़्यादा दिल चस्पी है मैं उर्दू तो पढ़ी लेता हूं हिंदी जब मैं चाहूं पढ़ सकता हूं तो अंग्रेजी ये गैर मुल्की जबान है मुझे ये पढ़ना चाहिए मुझे मालूम हो कि इसमें क्या लिखा बढ़ा गया है तो फिर इस तरह मैंने honors भही ज़्याद कॉलिज से अनरेजी में किया उसके अंग्रेजी में मास्टर्स में मगद यूर्स्टी से किया तो खरस कि जतनी जबानों का और जतनी तहजीमों का जब्हों का इत्र हो सकता था वो खुदा ने मुझे आता किया और मैंने हर जगे बहुत कुछ सीखा मैंने बताया कि मैं जिस गाउन से हूँ जब रातों में बारिश होती थी हमारे जब छपर पे पानी की बूंदे पड़ती थी तो मैं पैदा शहर में हुआ था लेकिन जाता था आवाई वतन था तो मुझे डर लगता था जब हवाँ चलती थी कि कहीं ये छपर मुझे नगिले तो अब उस डर के साथ जब मैं बड़ा हुआ जब छोड़े शहर में हैं मुझे लगा कि यहां थोड़े बहुत पक्के वक्ता मगान हैं तो यहां थोड़ा सा बहतर है मामला उसके बाद जब मैं वहां से निकल के महानगर में आया जहां आने से मैं मैं खुद भी पहट करता था वाज़े मेरे वालिद वजगवार कहा करते थे कि तुम निक्नी दूर चले जाओगे यह तो अच्छी बात नहीं है नौकरी के लिए लेकिन क्या कहा जए जए नौकरी ऐसे चीज़ होती है कि कोई कहीं भी जा सकता है तो मैं अपने शहर से उटके दिल्ली में आ गया तो जो महानगर की जिन्दगी देखी मैंने मैं बड़ा हैरान रहा क्योंकि महानगर को इतने करीब से देखने के बाद अंदाजा हुआ कि वो तो बड़ी अच्छी जगए थी जहां मैं पहले रह रहा था पैसे वैसे नहीं थी और वाद नौकरी नहीं थी लेकिन वहां बहुत सी ऐसी चीजें थी जो इस शहर में ढूंडने भी नहीं मिल देए हैं लेकिन बहरान दुनिया खुदाने जैसी दी है आपको उसी के साथ गुजारना होता है बस ये कि इस वक्त गुजारने में गोशा जो मेरे लिए आफियत का था वो गोशा मेरी शैरी था मैंने अदब को वक्त दिया शैरी मेरा पैशन में मुझे किसी जबान में शैरी मिले अगर मैं वो जबान जानता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है पढ़ते हुई तो अंग्रेजी में हो, हिंदी में हो, दू में हो और आज भी मैं ये चाहता हूँ कि मेरी जितनी ज्यादा से ज्यादा अच्छी शैरी दुनिया में हो रही है मैं किसी तरह इतना वक्त निकाल पाऊं कि मैं फिले ही लिखना पाऊं लेकिन उस शैरी को पढ़ सकते हूँ बस यही मेरी दिली खाईश है मैं इसी के साथ इस छोटे शहर से निकल के बड़े शहर में जब आ गया हूँ तो मुझे इतना वक्त नहीं मिलता इसका मुझे हफसोस होता है कई बार आपकी फैमिली की जिम्मेदारियां होती है कई बार कुछ ऐसे मसायल होते हैं घर से दफ्तर और उसके बीच में कि आप बहुत कुछ चाहते वे नहीं कर पाते तो ऐसा मेरे साथ भी होता है शैरी के लिए वक्त निकाल लेता हूँ कुछ अदब के दोस्त हैं जो मुझे अदब की करफ खेंचते रहते हैं हर बार जब मैं कहीं और कुम होता हूँ कभी मायूस होता हूँ या कभी जिन्दगी से तरार हासी करने की आहिश होती है तो लगता है मैं इसायरी एक आसरा है और कुछ ऐसे लोग हैं आप शायरी की क्या शेक्त देते हैं माफ कीजिए तक आपका सवाल दोबारा देशा है मैं अर्ज़ करना चाह रहा था आप से आजका जो नौजवान हैं शायरी के लिए कितना वोडिवोडिट है अभी आपके लिए तकि आज के नौजवानों के साथ एक बड़ी अच्छी बात है जो बखुद्रा अगर हमें हासिल हुई होती तो शायद हम भी अपनी ओमर से 20-25 साल आगे की शायरी तो करी चुके होती हमें एक अपने पसंद के शायर की किताब ढूनने के लिए हमें 60 किलो मिट्र का सफर करके हमें पदावाख लाइडरी जाना होता था फिर हम वहां से कताब शुकराते थे उसके बाद पढ़ते थे तब हमें समझ में आता था कि ये शायरी क्या है या इस शायर ने ऐसे क्यों लिखा ऐसे क्यों नहीं लिखा आज के बच्चों के साथ ये बड़ी अच्छी बात है जिससे कभी-कभी मुझे इतनी इसकदर रश्क होता है कि यार ये घर बैठे हुए अपने कंप्यूटर पे अपने मुबाईल पे अपने लैप्टॉप पे दुनिया की जितनी अच्छी शायरी है ये पढ़ सकते हैं और सीख सकते हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि इनमें बड़ी त्यादाद में वो लोग हैं जिनकी मादरी जबान उर्दू नहीं है अच्छे ये एक सबसे अच्छा इशारा है उर्दू के मस्तक्बिल का मैं इसे बहुत खुशाइंद और बहुत अच्छा शुगन मानता हूँ कि उर्दू उनकी पैद से आजाद हुई जिन्होंने उर्दू का बेड़ा गाप कर लखा है माफ कीजिएगा मैं इस तल्ख बात के लिए किसी की दिलादारी मेरा मकसद नहीं है सबसे अच्छी बात क्या है कि यहां वो लोग भी वो नौजवान भी जिनकी माधरी जबान उर्दू नहीं है उन्होंने वो तास्व अपने अंदर नहीं पाला जो उनके पहले की कुछ नसलों को विरासत में मिला था जिन्होंने लडाईयां देखी थी जिन्होंने दंगे देखे थे जिन्होंने बटबारा देखा था उनके अपने दुखदर थे उनके अपने तास्वाद थे आज के बच्चे इन तास्वाद से उपर उपकर जी रहे हैं इसलिए उनके अंदर शायरी से, जबां से, कमिनिटी से किसी तरह की नफरत नहीं है, बलके दुनिया की जितनी अच्छी चीज़े हैं, उनके तरीब जाने की ललक है, और खुदा इस ललक को जिन्दा रखे, मैं चाहता हूँ कि वो ऐसे ही पढ़ते रहें, लिखते रहें, औ मैं हर बार चप्ती कभी वक्त मिलता है सोशल मीडिया पर थोड़ी देर भी जाने के लिए मैं देखता हूँ, मुझे लगता है कि ये बच्चे अभी 20 साल, 25 साल के हैं, ये कैसे ऐसे शेट कह सकते हैं, लेकिन ये कह रहें, ये सब चाहिए, उन्होंने निट से ही सही, या ज जो सीख ले उसी की होती है, जबान किसी की नहीं होती है, अगर मैं नहीं पढ़ना हूँ, तो ये जबान मुझे से छिंग जाएगी, आपकी हो जाएगी अगर आप पढ़ने हैं, तो हमेशा जो अच्छी चीज़े हैं, उन्हें अपनाने की कोशिश कीजिए, इस से महबत ताम होती है, इस से वो दुनिया में जो पाजिटिविटी है, वो भैलती है, आप अच्छी चीज़ों को इस तरह अपने अंदर जब करते हैं, कि आपके अंदर से एक नूर सा फूटने लगता है, इस लिए नए नसल से, नए लोगों से मुझे बहुत उमीदे हैं, और मैं दूआ करता हूँ, कि उनके जहन हमेशा इसी तरह तहसुब से पाग रहें, और जबान और अदब, सकाफ़त और पन की महबत में वो अपना वक्त देते रहें, अपनी तमाम मस्रूपियात के बावजूद वो शायरी को वो मकाम देते हैं जो आम तोर से उस उमर में बच्च देकरता हूँ, उनकी इसत देकरता हूँ और उनके लिए दुआबो स्वालों जबाबों का सिलसला तो जारी रहेगा, लेकिन यहां तमाम लोग इस इनदिदार में हैं कि कब आप अपने कराम से हमें नावाजे भी, मैं आप से गिजारश करूँगाँ कि आप अपने कराम से हमें नावाजेगे इसकिया है तादा वदलें कुछ थीं जो अभी मेरे किताब में शामिल है तो मेरे हाफजे के साथ एक एवे मजबूरी है कि मैं अगर बगार कालस के पढ़ना चाहूं तो शायद मैं अपने शेर दो तीन से जादे नहीं पढ़ाऊंगा इसलिए मुझे इसके लिए माफ परमा अर्स किया है अदल का मतलब है अदल समार परमाएं कि आठों पहर का ये तिरा मजदूर आ गया आठों पहर का ये तिरा मजदूर आ गया जन्नक के द्वार भूल मेरी हूड आ गया आठों पहर का ये तिरा मजदूर आ गया जन्नक के द्वार भूल मेरी हूड आ गया आगोश उसकी ऐसी पुरानी शराब थी आगोश उसकी ऐसी पुरानी शराब थी नश्चे में खाहिशों के बहुत दूर आ गया आगोश उसकी ऐसी पुरानी शराब थी नश्चे में खाहिशों के बहुत दूर आ गया और कुछ हालात की तब्दीजियों के हमाले से शेरत किया है कि बस्ता उठाइए के ये मकतब नहीं है वो बस्ता उठाइए के ये मकतब नहीं है वो बस्ती बदल गई नया दस्तूर आ गया आफ़ी शेर बदल का कि क्या चाहिए गुलाम को बस एक नदर की भी क्या चाहिए गुलाम को बस एक नदर की भी शेरतें तमाम आपकी मनजूर आ गया क्या चाहिए गुलाम को बस एक नदर की भी शेरतें तमाम आपकी मनजूर आ गया पाठो पहर का ये तिरा मस्दूर आ गया जन्नत के दोग्शोर खोल मेरी हूड आ गया शायद यह जर्ण नवादी यह दूसरा माई क्या मैं इसका इस्तेमाल करूं ने यह अच्छा है ज़िए वगजल के चंद अशार बसकरता हूं मलबूस कहते हैं पोशाक को और यकलफ तक लफसाया है जिसका मतलब होता है अचानल जिसम मलबूस का यकलफ नया हो जाना मलबूस कहते हैं पोशाक को यकलफ तक जिसम मलबूस का यकलफ तक नया हो जाना सामने आना तिरा चेश्न बपा हो जाना जिसम मलबूस का यकलफ नया हो जाना सामने आना तिरा चेश्न बपा हो जाना अर्स किया है कि तेर तक उसने लगाए रखा सीने से मुझे देर तक उसने लगाए रखा सीने से मुझे जिस से सीखा है दरखतों ने हरा हो जाना और अर्सकिया है कि आज सर काट के जन्नत नहीं मागी तुम्हे आज सर काट के जन्नत नहीं मागी तुम्हे है बुरी बात नमाजों का ख़जा हो जाना ऐसे मनसूबे को नाकाम करेंगे हम लोग इसमें शामिल है अगर तेरा ख़दा हो जाना जिस्म मल्बूस का यकलख नया हो जाना सामने आना तेरा जश्म कापा हो जाना मैं पतला आर्ज किया है कि गया बेकार आखिर ये बरस भी गया बेकार आखिर ये बरस भी महबब भी अधूरी है ख़वस भी गया बेकार आखिर ये बरस भी महबब भी अधूरी है ख़वस भी उसे बस सोचना और लिखते रहना उसे बस सोचना और लिखते रहना यहीं तक है हमारी दस्तरस भी उसे बस सोचना और लिखते रहना यहीं तक है हमारी दस्तरस भी समातरमाईय शेर के बड़ा दावा है तुझको दिलबरी का गरजने वाले आ एक दिन बरस भी दरिंदों के परिंदों के मजे हैं कभी इंसां पे आएगा दरस भी दरिंदों के परिंदों के मजे हैं कभी इंसां पे आएगा दरस भी उसे एक बार बस एक बार मिलो उसे एक बार बस एक बार मिलो तो कम पढ़ जाएं दिल दो चार तस्वी गया बेकार आखिर ये बरस भी मुहब्बत भी अधूरी के हवस भी अधिश्टिया है कि इश्ट था वाकिया बना डाला इश्ट था वाकिया बना डाला आपने क्या से क्या बना डाला इश्ट था वाकिया बना डाला आपने क्या से क्या बना डाला आस्मा को नचू सके तो क्या एक जीना नया बना डाला आदमी आदमी तो हो पहले आप देखिए हज़राद के शेर के बारे में गदल की शायरी के बारे में कहा जाता है कि कातिल हो सितंगर हो के रहजन हो के दुस्मन कुछ इसके रहते हैं हम एल गदल सब को सनम कहते रहेंगे तो गदल में ये पहचानना बहुत कमाल का काम होता है कि ये शेर किसके लिए कहा गया है शेर बहुत धोका लेते हैं माप कीजिए कि बहुत जालिम होते हैं तो बस शेर को धोका देने मत दीजिए समाद फरमाईए कि आदमी आदमी तो हो पहले आदमी आदमी तो हो पहले आपने तो खुदा बना डाला आदमी आदमी तो हो पहले आपने तो खुदा बना डाला हिज्र में कुफर ये हुआ सर्जद हिज्र कहते हैं जुदाई को कुफर समझते हैं आप लोग सर्जद होना यानि हो जाता हिज्र में कुफर ये हुआ सर्जद तुम गए दूसरा बना डाला हिजर में कुफर ये हुआ सरदर तुम गये दूसरा बनाड़ा उससे जीवर के बागी गल्राग शक्ल था वो सदा बनाड़ा उससे जीवर के बागी गल्राग उसे ची भर के बार की इकल राख शक्ल था वो सदा बना डाला हर नए गम पे मुस्कुराता हूं हर नए गम पे मुस्कुराता हूं एक तमाशे में क्या बना डाला हर नए गम पे मुस्कुराता हूं एक तमाशे में क्या बना डाला इश्ट था वाक्या बना डाला आपने क्या से क्या बना डाला यह साब एक वजल जरा हमारे गौरोजेवियां मौजूद के मुझे लेगा कि इनके हबाले से सुना तूं तो अच्छी बात होगी बहरा अर्ष किया है कि जिसके आने से हुआ है दफतन पानी शराब जिसके आने से हुआ है दफतन पानी शराब यार ये तो लग रही है जानी पहचानी शराब जिसके आने से हुआ है दफतन पानी शराब यार ये तो लग रही है जानी पहचानी शराब अर्ष किया है कि जिसने तुझको चखलिया हो उसका नशा पूजब जिसने तुझको चखलिया हो उसका नशा पूजब जन्पों में भी नमिलने की ये नूरानी शराद जिसने तुझको चक लिया हो उसका नशा भूज मत जन्नतों में भी नमिलने की ये नुरानी शराब मैं कहा शेहरों में कल्लत इसकदर पानी की है मैं कहा शेहरों में कल्लत इसकदर पानी की है बोल उठा कमजर्फ हासिल है बासानी शराब कमजर्फ कहते हैं तुझ नीच मैं कहा शेहरों में किल्लत इसकदर पानी की है बोल उठा कमजर्फ हासिल है बाअसानी श्राब हश्र के दिन, हश्र क्यामत के दिन हश्र के दिन जाम तकराऊंगा उसके जाम से अमात परमाईए कि हश्र के दिन जाम तकराऊंगा उसके जाम से जिसने जिस्मों में भरी है ऐसी रूहानी शराब खश्र के दिन जाम तकराऊंगा उसके जाम से खश्र के दिन जाम तकराऊंगा उसके जाम से जिसने जिस्मों में भरी है ऐसी रूहानी शराब कौन हो तुम किस जहां से आए हो बतलाओ तो कौन हो तुम किस जहां से आए हो बतलाओ तो अक्स पढ़ते ही नदी में हो गया पानी शराओ कौन हो तुम किस जहां से आए हो बतलाओ तो अक्स पढ़ते ही नदी में हो गया पानी शराओ जिसके आने से हुआ है दपतन पानी शिराब यार ये तो लग रही है चानी पहचानी शिराब बदल के कुछ अशार है कि क्यों भला आधा अधूरा इश्क कीजे क्यों भला आधा अधूरा इश्क कीजे शेर कहिए इश्क पर या इश्क कीजे क्यों भला आधा अधूरा इश्क कीजे शेर कहिए इश्क पन या इश्क कीजे नवादिश दोनों में से किसी पर अमल कर लीजी जिन्दगी का में आगे जो लिखा है जो पढ़ा है जो किया है जो लिखा है जो पढ़ा है जो किया है सब भुला देगी ये दुनिया इश्क कीजिए है सिवाए इश्क खुद मुखतार कौन खुद मुखतार आजाद सौलंबी है सिवाए इश्क खुद मुखतार कौन इश्क के दम से दुनिया इश्क कीजिए आप लासानी हैं लासानी अद्वीदिये मैचलिस लाफानी कहते हैं अमर जो हमेशा रखने वाला हो आप लासानी हैं लाफानी नहीं लेकि महगूब को मुखादिब करके कहना बहुत मुश्किल काम होता है लेकिन बहराल किसी ने किसी को करना था आप लासानी हैं लाफानी नहीं रोहिये मत एक सचा इश्च कीजिए आप लासानी हैं लाफानी नहीं रोहिये मत एक सचा इश्च कीजिए मेरे मुर्शित ने कहा फिर मुस्कुरा कर मुर्शित कहते हैं पीपो धन गुरुप अस्ताथ को मेरे मुर्शिद ने कहा फिर मस्कुरा कर और खिल उठे का चहरा इश्क कीजिए क्यों भला आधा अधोरा इश्क कीजिए शेर कहिए इश्क पर या इश्क कीजिए मुझे लगता है तो चार मिनट अगर वक्त है तो ठीक है नहीं है तू अभी हम लोग मुशायरे के हवाले से कुछ गुर्टू कर रहे थे पिंस साब में एक सवाल किया था उसके जवाब के हवाले से अगर शेर में बात की जाए तो मतला हादिर है आपकी नदर कि आसमानों से जमी की तरफ आते हुए हम आसमानों से जमी की तरफ आते हुए हम एक मजमे के लिए शेर सुनाते हुए हम आसमानों से जमी की तरफ आते हुए हम एक मजमे के लिए शेर सुनाते हुए हम कैसी जन्नक के तलबगार हैं तू जानता है कैसी जन्नक के तलबगार हैं तू जानता है ये खुदा के सबा कोई नहीं जानता गई ये लोग कैसी जन्नक चाहते है कैसी जन्नक के तलबगार हैं तू जानता है तेरी लिखी हुई दुनिया को मिटाते हुए हम कैसी जन्नत के तलबगार हैं तू जानता है तेरी लिखी हुई दुनिया को मिटाते हुए हम रेल देखी है कभी सीने पे चलने वाली याद तो होंगे तुम्हें हाथ लाते हुए हम रेल देखी है कभी सीने पे चलने वाली याद तो होंगे तुम्हें हाथ लाते हुए हम तुम तो सर्दी की हसी धूब का चहरा हो जिसे तुम तो सर्दी की हसी धूब का चहरा हो जिसे देखते रहते हैं दीवार से जाते हुए हम तुम तो सर्दी की खसी धूख का चहरा हो जिसे देखते रहते हैं दीवार से जाते हूँ और एक शीर उन जमानों की याद के लिए उन जमानों की याद के नाम, जिसे हम सब याद करते हैं खुदको याद आते ही बेसाफता हस पड़ते हैं खुद को याद आते ही बेसाफ़ता हस पढ़ते हैं कभी खत तो कभी तस्वीर चलाते हुए हैं खुद को याद आते ही बेसाफ़ता हस पढ़ते हैं कभी खत तो कभी तस्वीर चलाते हुए हैं आस्मानों से जमी की तरफ आते हुए हैं एक मजमे के लिए शे सुनाते हैं अर्ष किया है कि तलने का यूं फ़कीर नहीं है ये इश्ख है तलने का यूं फ़कीर नहीं है ये इश्ख है ये जो नई गजल की जमी है ये इश्ख है दुनिया में कितना हुसन है मुझको नहीं पता बल्ला गर्जरा भी कहीं है ये इश्ग है दुनिया में कितना हुसन है मुझको नहीं पता बल्ला गर्जरा भी कहीं है ये इश्ग है उसकिया है कि मैं इस जहां का सबसे अमीर आदमी हुई यार मैं इस जहां का सबसे अमीर आदमी हुई यार तुमने बना दिया है यकी है ये इश्ग है मैं इस जहां का सबसे अमीर आदमी हुआ तुमने बना दिया है लखी है ये इश्ग है कल जो मिला था मैं हूँ वही बोरिया नशीन बोरिया नशीन जो रेट पे बैटने वाला फर्ष पे बैटने वाला फकीर और जेरे नगी कहते हैं कल जो मिला था मैं हूँ वही बोरिया नशीन दुनिया तमाम जेरे नगी है ये इश्ग है और उस शख्स को यकीन दिलाएं तो किस तरह उस शख्स को यकीन दिलाएं तो किस तरह हर शख्स को अगरचे यकीन है ये इश्ग है तलने कयूं फतीर नहीं है, ये इश्ग है, ये जो नई खजल की समी है, ये इश्ग है मेरे शाल से अब कुछ ख़त करें, ये इसलिए आपकी इजाज़त का मुझाज़त है, ये ये मेरा इंतहान लेने वाले दोस्त हर जगा मिल जाते हैं बरसों पुराने जखम को बेकार कर दिया, बरसों पुराने जखम को बेकार कर दिया, मैंने तिरा जवाब भी तयार कर दिया बरसों पुराने जखम को बेकार कर दिया, मैंने तिरा जवाब भी तयार कर दिया तौके बदन उतार के फेका जमी से दूर तौके बदन उतार के फेका जमी से दूर दुनिया के साथ चलने से इंकार कर दूर जो इस तरह से शेर सुना देते हैं मेरे दोस्त मैंने बता दिया है मुझे शेर याद नहीं रहते तो मैं डर जाता हूँ जब दी कोई नहीं फरमाईश आती है बहरा तो आपको एक आखरी वदल अच्गिया है कि जब फेर कर निगाह हर अपना पराया जाए जब फेर कर निगाह हर अपना पराया जाए मुश्किल यह है कि ऐसे में कौन आजमाया जाए मुश्किल यह है कि ऐसे में कौन आजमाया जाए किया है कि हम आख से दराए हुए लोग हैं हमें हम आख से दराए हुए लोग हैं हमें एक महरबा नदी के किनारे बसाया जाए हम आख से दराए हुए लोग हैं हमें एक महरबा नदी के किनारे बसाया जाए अर्ज किया है कि हाँ तुम वफा परस्त हो भूका हबस का मैं कस्मे नखाई जाए मुझे कुछ खिलाया जाए अर्ज किया है कि बीमार से तो पूछिए उसको है किसका रोग चारागरी के वास्ते किसको बुलाया जाए बीमार से तो पूछिए चारागरी इलाज के लिए निरान के लिए बीमार से तो पूछिए उसको है किसका रोग चारागरी के वास्ते किसको बुलाया जाए और दोनों ही अपनी कष्टियां जिद में जला चुके दोनों ही अपनी कष्टियां जिद में जला चुके बेहतर है ऐसे इश्ग को अभूल जाया जाए आना नहीं है जिसको नहीं आएगा कभी आना नहीं है जिसको नहीं आएगा कभी आँखें बिज़ाई जाएं कि अब तिल जलाया जाए जब फेर कर निगाह हर अपना पराया जाए हम आग से तराय हुए लोग हैं हमें एक महरबा नभी के खिरारे बसाया जाए हाँ तुम वफा परस्त हो भूखा हवस्त का नहीं कस्मे नठाई जाएं हमें कुछ खिलाया जाएं बहुत शुप्या प्रभाद खेदान फांडेशन के लिए और बहुत शुप्या आप तमाम दोस्तों का कि आपने इतनी महब्बतों के साथ और इतनी इमानदाई से और जस्पे के साथ सब्र के साथ हमारे दोचा जो तूटे-पूटे लफ्स थी उनको दिल से सुना मैं अपनी दिल की तमाम बहराईयों से आपका श्क्रिया रागता हूँ अब मैं चाहूँगी कि अगर आपके जहें में कोई भी सवाल हो या आप पुछ भी बातची करना चाहते हैं हमारे गेस्ट ओधर से तो आप करें सवाल छोटे होने चाहिए आपको बहुत मुबारत पात देना चाहते हूँ इसलिए कि मैयार के किड़ते दौर में आपकी शायरी एक ठंडी बयार की दल्य आई और हमें बहुत सुप्भी मियार के लिए इनलिदार कौन है और क्या हम इसको वापस उठाने की जुरत कर सकते हैं या कोशिश कर सकते हैं आपको क्या लगता है देखेchesी पहले यहित एंक्वारे इमाहं सरिए इसायर देने ना खथेлов तो हम थाए खया खिया है हमिने ऐसे लोगों को इज्जति जिन्हें शेर किहना नहीं आता था जिन्हें शेर की समझ नहीं थे जिन्हें उन्हें पढ़ा नहीं था क्या विया Supply हमने उन्हें इज्दत दी, हमने उन्हें बुलाया, उनके लिए हम लोगों को जमा करते हैं, उन्हें सुनवाते हैं, तो जाहिर है इसमें ये पूरी हमारी जो विरादरी है, शायरों की विरादरी है, हम खुद ये हम जिम्मेदारी लेते हैं हमें इसकी जिम्मेदारी लेने में कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए इसलिए कि देर या सबेर ये एत्राब जब तक हम नहीं करेंगे इसमें सुधार की कोई कुझाईश नहीं बचेगी अगर हमें लगेगा कि वही लोग जो हमारे जजबात को भड़का करके मजमे को इकटा करके और तारियां बजवा करके शायरी कर रहे हैं अगर हम उन्हें कामयाब होने देते हैं तो ये हमारा अपना फुसूर है हम भी उनके साथ पैठे होते हैं कई बार ऐसा होते हुए हम देखते हैं लेकिन खामोश रहते हैं तो ये हमारी जिम्मेदारी है करके हमें कभी कभी ऐसा भी महसूस होता है कि कई बार जब हमें बुलाया जाता है किसी मुशायरे के लिए तो हमें ये पूछना चाहिए कि इसमें और कौन लोग आ रहे है कि एक दो बार ऐसे मौाके आए तो फिर उन्हें गे जबाब दिया हमारे कुछ जुरतमंद लोग होते हैं हर जमाने में रहें और हमेशा रहेंगे जो ये कहते हैं कि अगर आप इन्हें सुनना चाहते हैं या आपकी ओडियंस इन्हें पसंद कर सकती है आप इन्हें बुला रहें तो फिर आप इन्हें सुनिए उनकी शायरी और हम जो शायरी सुनाएंगे उसमें कोई दूर का भी वास्ता नहीं है, आप बहतर है उन्हें सुन लीजिए। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, लेकिन जाहिर है, जुरतमन्द लोग हर जमाने में कम रहे हैं, ऐसे सब नहीं हो सकते। ऐसा होना अफ़ोर्ड नहीं कर सकते। क्योंकि हमारा एक बहुत बड़ा तपका है, यह मुशायरे की बन नसीदी है, कि कुछ लोग पैसे कमाने के लिए मुशायरों में जाते हैं, मुआफ कीजेगा। मैं पता नहीं मुझे यह कहना चाहिए था हैं। नहीं कुछ लोग से इसलिए जाते हैं कि उन्हें पैसे कमाने हैं। और जब यह जजबा, जब पैशन प्रोफिशन बन जाता है, तो उसके साथ कुछ ने कुछ गरवर तो होती है। फिर आप उस सतह पे उतर आते हैं, जहां पे आपको नहीं होना चाहिए था। प्रस्मांग से जमीन पे आयाते हैं, जो मैंने अर्स किया था। हमने कई अच्छे शायरों को मुशायरों की वैसे तबाह होते देखा है। और मुझे इतना अफसोस है कि वो शोरा मेरे आइडियल हुआ करते थे और मैंने उन्हें मुशायरों के लिए बरबाद होते देखा है। कि यह कैसे मुशायरों के लिए सामई से दाद की भीक मांग रहे हैं। कि यह आपकी नज़र कर रहा हूँ और अगर आपने इस पर दाद नहीं दी तो मैं चला जाओंगा और मैं आइंदा कभी शहर में नहीं आओंगा और आप जैसा सामें हमने नहीं देखा है। और आप ऐसे ऐसे जुम्ले बोरते हैं कि हमें सुनके शर्म आती है कि माफ कीजिए मैं क्या कह सकता हूँ लेकिन बहराल तो अब लेकिन एक अच्छी बात इसमें यह हुई है। मैंने महसूस किया है कि पिछले पांस साथ सालों से तक्रीब हैं। अब मुशायरों में एक परलल मुशायरे हो रहे हैं एक तरह से। जैसे किसी जमाने में आर्ट फिल्में बनती थीं कमर्शियल फिल्मों के साथ साथ जो बॉक्स आफिस वे बहुत कमाती थीं। दूसरी हमारे दिलों की कमाई ले जाती थी, जो हमने अपने दिल में समाल के रखा हुआ होता था, तो उसी तरह से अब एक अच्छा ट्रेंट ये शुरू हुआ है, कि जो लोग वाकई शायरी कर रहे हैं, और शेर की बारीकियों को समझते हैं, शायरी क्या होती है, ये जानते हैं, और अपने तहीं इमांदार हैं, जो इमांदारी से पन की खिदमत कर रहे हैं, शायरी की खिदमत कर रहे हैं लगन के साथ, वो लोग अब स्टेज की भी जीनत बन रहे हैं, और जाहिरे सोशल मीडिया ने प्रिंट मीडिया से सरोकार थोड़ा कम कर दिया है लेकिन वो लोग उन तमाम हलकों तक पहुँच रहे हैं जहां अच्छी शायरी सुनी, समझी और सराएंगी जाती है ये बहुत अच्छी बात है इसलिए मैं पुरुमीद शुक्रिया आपको मेरा सवाल बहुत नियमित है मेरे क्याल से बहुत लोग आपसे ये पूछते होंगे लेकिन आपका प्रेना सुरूट क्या है कोई किस्सा, कोई खटना, कोई इंसान कोई ऐसी चीज जिसे हम सब को इतना अच्छा सुनने को मिला है जी, जर्रा नमाजी के लिए बहुत शुक्रिया ऐसा कुछ अच्छा तो बता नहीं अगर हो गया हो तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा वाकि मैं भी यही चाहता हूँ कि आपको कुछ अच्छा लगे लेकिन जहां तक प्रेडना या मोटिवेशन की बात करें तो जब आप लिखना शुरू करते हैं तब तो कोई एक प्रेडना होती है चाहे वो कोई गल्फरेंड हो चाहे कोई और खाब में आपने कोई ख्याली तस्वीर बना रखी हो, वो हो या कोई हकीकी इनसान हो या कई बार ख्याली माशूद ही ज्यादा होता है चुकि अगर शायर ख्याली माशूद के चक्कर में न रहे तो अच्छे शेर नहीं आएंगे चुकि जो बाकी वाला आदमी है, इनसान है वो उतना आइडियल नहीं हो सकता जितना शायर उसे देखता है, तो ख्याली महभूब का होना बड़ा जबूरी है, शायरी की जिंदगी के लिए, तो पहले स्टेज पे तो वो होता है लेकिन उसके बाद जैसे जैसे आप शायरी में पुराने होते जाते हैं वो मरहला तै हो चुका होता है जो इनिशियल फेज होता है तो फिर दुनिया में जो कुछ आपके इर्दगेद हो रहा होता है, बाहर और अंदर, दोनों आपको परिशान करते हैं, लिखने के लिए प्रेडिट करते हैं आपको मजबूर करते हैं क्या आप लिखेंगे तो ये बहुत ही परिश्ट पोईट्री लिखना शूर कर देते हैं कि इत्वाक से आज पैज अमत पैज और हमारे कास्मी साब उनका दोनों का एक की बर्थ हैनिवर्सरी एक की ये थ हैनिवर्सरी आहमत बदीम कास्मी की ये दोनों बहुत बड़े revolutionary poets भी थे progressive थे और इन्होंने इश्किया शायरी भी बहुत किये तो उसके बाद आप उस stage से निकल आते हैं तो उसके बाद दुनिया की हर चीज आप किपने sensitive है वो उसके डिपेंड करता है कि आपको क्या चीज परेशान कर रही है क्या लिखना चाह रही है उसके बाद सारी दुनिया आपकी पेड़ना होती है जहां किसी का दिल दुखता है आपका दिल दुखता है जहां कोई परेशान होता है आप परेशान होते हैं कोई खुश होता है आपको आप उसके खुशी में शामिल होते हैं तो हर जगे से आपको इस्पिरिक्शन और मोटिवेशन ही यह मैचूर होने की तरीज़ी है Thank you very much अब मैं आमंत्रत करना चाहूं की एहसास विमन और चेपल से कुलसुम मलेक जी का कि वो यहाँ पर आकर हमारे ओथर को और हमारे आज के मॉडरीटर को मोमेंटो से एक बहुत ही उंदा बाच्चीत एक बहुत ही हसीन शाम कुलसुम मलेक जी को कुलसुम जी आपसे दरख्वास्त है कि आज के हमारे मॉडरेटर प्रिंस रूभी जी को भी मोमेंटो देकर इनका धनिवाद करे और मैं अमेक्नाचि काना जाहुँ ही सुधिर मातर सथान से सुधीर मातर जी को उतí को मट करें अवाद कर आपका बहुत-बहुत शुक्रया । सबसे पहले तो बहुत-बहुत शुक्रया निमान शेक साहस्या कि आपने इतना ब़िया आज शाम हम लोग के लिए लगाई है और ऐसा मन कर रहा था अब ये और सुनते रहें आपसे तो बहुत बहुत शुक्रिया यहां आने के लिए और हमारी शाम सजाने के लिए और मेरा शुक्रिया प्रवाख खेकान काउंडेशन जिनने पहल की लव्ज को यहां लाने के लिए तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया एलेक्टर पाउंडेशन का एसास विमन का फुछ सुझी यहां है सुनीता जी एड हमारी एक्षोटी बेल अपरा तो बहुत बहुत शु शुक्रिया वेरा जीये गिलतन का और उनकी टीव का जो इतनी बड़िया हमेशा पूला सपोर्ट करते हैं और शुक्रिया हमारे मेलिकिया दोश्तों का और आप सब का बहुत-बहुत शुक्रिया जो आप लोग यहां आए और आप लोग मेरे अच्छी तरज से शुमान साथ को सुना बहुत बहुत हुए